तो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज हम बनाएंगे नग डिज़ाइन। तो आप वीडियो को फुल वॉच करो, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर देना। तो फर्स्ट यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा फेविकॉल का, ठीक है। फेविकॉल यहाँ पे मुझे लगाना है जहाँ पे मैं पान स्टोन लगाने वाला हूँ। यहाँ पे हम पिंक कलर का कॉम्बिनेशन वर्क करने वाले हैं, यानी कि नग डिज़ाइन में। तो यहाँ पे जो मैं फेविकॉल लगा रहा हूँ ये फैब्रिक फेविकॉल है। यहाँ पे हम मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं, वो काफ़ी अच्छी तरीके से चिपक जाता है, ठीक है। यहाँ पे हम पान स्टोन का इस्तेमाल करेंगे और कुंदन स्टोन का इस्तेमाल करेंगे, पर ये जो स्टोन का जो कलर होगा वो पिंक कलर का ही होगा। और स्टोन को चिपकाने के लिए यहाँ पे हम इस्तेमाल करेंगे वुडन का, ठीक है। यहाँ पे आपके पास अगर माचिस की तीली भी अगर रहती है तो उससे भी आप चिपका सकते हो। यहाँ पे मैं वुडन नीडल का इस्तेमाल कर रहा हूँ चिपकाने के लिए। अभी यहाँ पे चिपकाना कैसे है आप उसको समझ लो। पहले वुडन में हमको हल्का सा फेविकॉल लगाना है। फेविकॉल लगाने के बाद उसको आपको फैब्रिक पे आ, मतलब पोंछ देना है ताकि आपके डायमंड्स पे वो फेविकॉल ना लगे और आपके डायमंड्स की शाइनिंग ना जाए, ठीक है। उसके बाद फिर हम उसको यूज़ कर सकते हैं, यानी कि डायमंड के ऊपर अगर फेविकॉल लगता है तो शाइनिंग उसकी कम हो जाएगी या फिर ख़राब भी हो सकती है। तो बेटर यह है कि आप हल्का सा फेविकॉल पहले लगाओ, लगाने के बाद उसको पोंछ दो, फिर आप डायमंड को चिपका सकते हो। इसके बाद मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा ज़रदोज़ी का। यहाँ पे हम एंटीक गोल्ड का ज़रदोज़ी या फिर गोल्डन ज़रदोज़ी, आप जो आपके पास अवेलेबल है आप वो लेके यहाँ पे सीख सकते हो, ठीक है। कलर्स का कोई मैटर नहीं है। और यहाँ पे जो धागा हम इस्तेमाल करेंगे गोल्डन कलर का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। और ये जो पॉलिस्टर धागा होता है, ये धागा जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है कॉटन धागे के मुकाबले में। तो पॉलिस्टर थ्रेड हम यहाँ पे इस्तेमाल करते हैं। और यहाँ पे जो निडल इस्तेमाल करते हैं वो हम सेवन नंबर का Aari निडल होता है। ये जो हम निडल इस्तेमाल कर रहे हैं इसकी जो लेंथ है ना, ये हम सवा एक इंच के ले रहे हैं। इसमें साइज़ थोड़ी बड़ी भी आती है, डेढ़ इंच की भी आती है, उससे बड़ी नहीं आती है क्योंकि हमको फिर पकड़ने में प्रॉब्लम्स आती है। तो हम एक इंच की या सवा एक इंच की या फिर डेढ़ इंच की निडल को इस्तेमाल करते हैं ज़रदोज़ी के लिए। आपके पास अगर कट बीड्स आप स्टिच कर रहे हो तो आपको डेढ़ इंच की निडल इस्तेमाल करनी चाहिए। तो पूरा ऑल ओवर हाइट जो है डेढ़ इंच नहीं होता है, जिसका खाली जो मेन यूज़ होता है हमारा निडल का, वो जो हिस्सा होता है वो एक सवा एक इंच का होता है, डेढ़ इंच का आपको इस्तेमाल करना चाहिए। तो फर्स्ट यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, फर्स्ट मैंने यहाँ पे ज़रदोज़ी लिया है, पानी स्टोन को पहले चिपका लिया है हमने। चिपकने के बाद जब सूख जाता है, चिप सूखने के बाद फिर यहाँ पे हम ज़रदोज़ी को स्टिच करते हैं। यहाँ पे सिंपल सा हमको उसके फेस के यानी कि ऊपर से स्टार्ट करना है, आउटलाइन करते करते वहीं पे जाके इसको लॉक करना है। जो नोक होता है वो हमारा प्रॉपर बनना चाहिए। जब जाके हम उस पर बीड्स वर्क या फिर चेन वर्क जो भी हमें करना होता है वो परफेक्टली नोक के साथ में कर पाते हैं। तो हम ये चीज़ दोनों साइड में जो है, और जो इसमें सर्कल दिख रहा है आपको कुंदन वाला, उस पर भी हमने लगाया है और पान स्टोन में भी लगाएंगे ज़रदोज़ी को। उसके बाद फिर हम और मटेरियल का इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि हमारे पास बीड्स है, चेन है।
तो पान स्टोन कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे लेना है हमें बैटम शीट, और बैटम शीट पे हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे शुगर बीड्स का, क्योंकि हमको जो हमने अभी ज़रदोज़ी लगाई है पान स्टोन के पास से हमको जो है शुगर बीड्स लेके जाना है, तो फिनिशिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा और लुक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। अभी यहाँ पे हमको निडल कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए बीड्स के लिए, यहाँ पे हमको आठ नंबर का निडल यानी कि एट नंबर का निडल इस्तेमाल करना है। इसके पहले जो हमने किया था ज़रदोज़ी के लिए वो सेवन नंबर था, बट ये वाला जो है वो एट नंबर है। एट नंबर जो निडल होता है वो सेवन नंबर से हल्का सा पतला आता है, जिसमें हमारी बीड्स होती है, शुगर बीड्स होती है या कट बीड्स होता है, आसानी से चला जाता है। यहाँ पे बीड्स की स्टिच हमें ऐसे इस्तेमाल करनी है कि नोक से पकड़ना है, फिर नोक से ले जाके ही उसे वहाँ पे लॉक करना है। तो हमारा जो है जो पत्ती बना रहे हैं, पान स्टोन बना रहे हैं, सही में परफेक्टली लॉक होता है। तो पान स्टोन को, कुंदन को, सबको जो है हमें बीड्स मारना है। उसके बाद साइड्स में जो लाइन जा रही है उस पर भी हमको बीड्स लगाना है। याद रहे कि बीड्स आपका चिपका हुआ होना चाहिए तो लुक ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि इसके बाजू से हम और भी मटेरियल को लगाने वाले हैं। अगर गैप आते हैं एक बीड्स का या दो बीड्स का तो फिनिशिंग नहीं आती है, इसलिए लाइंस को काफ़ी हमें चिपका के रखना है। अगर मैं बात करूँ कि किस तरीके से हमारा लाइन जो है वो चिपक के आएगा बिना कुछ करे, तो नीचे के हाथ से जो है हमें हल्का सा खींचना होता है, जिससे हमारा नीचे का धागा थोड़ा टाइट हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है जो हमारा बीड्स जो आता है वो ऑटोमेटिक चिपक के आता है, गैप नहीं आती है। अब यहाँ पे मैं इस्तेमाल करूँगा चैन का। यहाँ पे आप कोई भी चैन का इस्तेमाल कर सकते हो, गोल्डन, सिल्वर या रेनबो। यहाँ पे जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो सिल्वर चैन है। और यहाँ पे साइज़ आती है चैन की, छोटी बड़ी आती है, चिपकी भी आती है, दूर वाली आती है। तो यहाँ पे जो हम यूज़ कर रहे हैं थोड़ी दूर वाली है, हमारे पास चिपकी हुई चैन नहीं है, तो इसको हम चिपका के मार सकते हैं, यानी कि डिस्टेंस थोड़ा करीब कर सकते हैं चैन का। जो दाना होता है चैन का वो काफ़ी दूर दूर होता है, तो उसको थोड़ा नज़दीक कर सकते हैं। करने का तरीका कुछ ऐसे है कि आपको एक टाका छोड़ के एक को मारना है, यानी कि एक चैन का गैप छोड़ना है, एक गैप पे डायरेक्ट टाका निकालना है, थोड़ा उसको चिपकाना है, थोड़ा सा उसको पुश करना है अंदर साइड में, जिससे चेन थोड़ी आपस में चिपक जाएगी, तो आपका पूरा चेन जो जाएगा वो चिपक के जाएगा, तो लुक ज़्यादा अच्छा आएगा।
उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे हमें लेना है फिर से शुगर बीड्स और चेन जो हमने लगाया है पान स्टोन में उसे हमें शुगर बीड्स से कवर करना है, ठीक है। इसके बाद जो हमारा मेन वर्क आएगा वो आएगा मोती का, ठीक है। मोती के लिए हमको वहाँ पे पहले क्या करना पड़ेगा, लोडिंग सिलनी पड़ेगी। लोडिंग सिलने के बाद फिर लोडिंग आएगी, फिर लास्ट में मोती आएगा हमारा। और उसके बाजू में जो दिख रहा है हमारा वहाँ पे भी हम वाइट मोती लगाएंगे और ऊपर साइड में जो है वहाँ पे भी हम वाइट मोती का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पे हम मोती का इस्तेमाल कर रहे हैं। ये चार नंबर का मोती है, आप चाहो तो पाँच नंबर का भी मोती लगा सकते हो। दोनों का साइज़ थोड़ा सा डिफरेंस होता है, दोनों ही बेस्ट होते हैं, बट यहाँ पे हमने चार नंबर लिया है और ये वाइट मोती है। हम जो इसको सर्कल पे लगाएंगे, जो यहाँ पे हमने कुंदन चिपकाया था वहाँ पे हम एक मोती और एक हमारा बीड्स आएगा, इसको पूरा राउंड राउंड लेके जाएंगे। और वही चीज़ हम नीचे वाले पे भी देंगे, सेम मोती मारेंगे वाइट कलर का बीड्स के साथ में। और धागा जो यहाँ पे हमको यूज़ करना है वो हमको वाइट धागा यूज़ करना है। निडल यहाँ पे आप सेवन नंबर का निडल इस्तेमाल कर सकते हो या फिर एट नंबर का भी निडल इस्तेमाल कर सकते हो। अभी हम करेंगे यहाँ पे लोडिंग। लोडिंग करने से पहले हमें पैटर्न देना होगा। पैटर्न यहाँ पे हम किस चीज़ का देंगे, पैटर्न जो हमें देना है यहाँ पे हमको नक्शी का देना है। जो कलर का आप ज़रदोज़ी यूज़ करने वाले हो लोडिंग के लिए, वही सेम कलर का हमको नक्शी इस्तेमाल करना है। यहाँ पे नक्शी जो है मैं वो एंटीक कलर ले रहा हूँ क्योंकि मुझे ज़रदोज़ी जो यूज़ करना है वो एंटीक गोल्ड कलर है, तो कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा रहेगा। धागा यहाँ पे हम नॉर्मली सब जगह में यही यूज़ करते हैं जो कि गोल्ड गोल्डन धागा होता है, पॉलिस्टर थ्रेड।
फर्स्ट पहले हमें जो है आउटलाइन मारना होता है, थोड़ा सा गैप रखना होता है, उस गैप में जो है हमें लोडिंग सिलनी होती है, उसके ऊपर ही सिलना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हम यूज़ करेंगे ज़रदोज़ी एंटीक गोल्ड का दयाल जी फोर्टी सेवन। अभी यहाँ पे ऐसा नहीं है कि हम खाली ज़रदोज़ी लगा देते तो हमारा काम हो जाता है, ठीक है। कटिंग करने हमें आना चाहिए, ज़रदोज़ी की कटिंग प्रॉपर होनी चाहिए, एक ही साइज़ में होनी चाहिए, जब जाके फिनिशिंग बेटर आती है। अगर हम कोई भी साइज़ का काटते हैं, फिनिशिंग नहीं काटते हैं तो फिनिशिंग नहीं आएगा। तो प्रॉपर साइज़ का काटो, एक जैसा साइज़ काटो और जाके फिर लगाओ वहाँ पे, तो जो लुक है वो काफ़ी अच्छा आता है। यहाँ पे हमें ज़रदोज़ी लेना है। आपके निडल में जितना आ जाए, जैसे कि सवा एक इंच का मेरा निडल है, ठीक है, तो उसमें तीन से चार आएगा। तो हमको एक साथ में लेके जो नक्शी हमने यहाँ पे पैटर्न के लिए लगाई है, चाहे आप ऊपर से स्टार्ट करो चाहे आप नीचे से स्टार्ट करो, दोनों जगह से आप स्टार्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। बट तीनों को आपको वही लाइन से स्टार्ट करना है। अगर आपने तीन लोडिंग लगाना है वहाँ पे, आपने नीचे से स्टार्ट किया है तो सारे लाइन को आपको नीचे से स्टार्ट करने होंगे। और यहाँ पे जो हमें ज़रदोज़ी ऐसे फेंकना है कि एकदम करीब टाका निकलना चाहिए। जहाँ पे आप फेंक रहे हो उसके सामने आपको एक टाका एक्स्ट्रा निकालना होता है। जब जब आपकी आपकी लोडिंग जो आती है वो फिनिशिंग में आती है, वो काफ़ी टाइट आती है। खोलने के बाद भी जो आपकी ज़रदोज़ी है वो काफ़ी टाइट दिखनी चाहिए, जैसे आपका अभी दिख रहा है, खोलने के बाद भी आपका सेम लुक आना चाहिए, जब जब आपकी आपकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है। ज़रदोज़ी होने के बाद फिर हमें बीड्स लगाना है। बीड्स लगाने के बाद फिर से हमें ज़रदोज़ी लगानी है। ऐसे करते करते हमें टोटल तीन लाइंस लगानी होती है और तीनों को हमको सेम डायरेक्शन में लेके जाना है, सेम फिनिशिंग में लेके जाना है। लास्ट में फिर ले जाके फिर हम यहाँ पे पर्ल ऐड करते हैं, ठीक है। इसकी पर्ल थोड़ी साइज़ में बड़ी होती है, जो हमने लगाया है अब तक का उससे साइज़ थोड़ी सी बड़ी होगी। अगर हम ये हम चार नंबर लगा रहे हैं तो वहाँ पे हमको छः नंबर या फिर आठ नंबर लगानी चाहिए। तो यहाँ पे तीनों लाइन्स कंप्लीट हो जाने के बाद यहाँ पे हमने पर्ल लिया है जो कि छः नंबर का पर्ल है, ठीक है। यहाँ पे कलर मुझे परफेक्टली वाइट नहीं मिला है, हल्का सा डल है थोड़ा, ठीक है, चलेगा, बट आपको सिखाने के लिए मैं ये लगा सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी सेम करना है आपको, एक बीड्स लेना है और एक पर्ल लेना है, लेके आप एक एक करके पक्का करके मार सकते हो या फिर एक ही बंद से भी मार सकते हो। पर याद रहे यहाँ पे धागा आपको जो है लेना है वाइट लेना है, क्योंकि आप यहाँ पे वाइट पर्ल इस्तेमाल कर रहे हो तो धागा आपका दिखाई देगा। तो बेस्ट ये रहेगा कि आप इसमें वाइट धागा इस्तेमाल करो।
जब आपका पूरा काम कंप्लीट हो जाता है, सारे वर्क्स आप लगा लेते हो, उसके बाद आपको लेना है यहाँ पे ज़री। मैं यहाँ पे गोल्डन ज़री इस्तेमाल कर रहा हूँ, नटवर लाल का थ्री हंड्रेड, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है, जो भी वर्क हमने किया है पर्ल को छोड़ के सब पे आपको आउटलाइन करनी है, काफ़ी बारीक टाके में आउटलाइन करनी है, काफ़ी फिनिशिंग में आउटलाइन करनी है, क्योंकि काम हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे खाली हम वाइट आउटलाइन मारते हैं ज़री से, गोल्डन ज़री से, ठीक है। आपके पास जो अवेलेबल रहेगा आप उससे आप मार सकते हो, बट एज अ कॉम्बिनेशन आप वर्क लेके चलना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ज़री के आउटलाइन मारने के बाद जो हमारा वर्क है वो कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे वर्क सीखने के लिए, हमारे साथ जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लोगों के साथ शेयर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।